Hello friends, welcome back, welcome to Xmart Study 2.0। मैं सुभाष राज स्वागत करता हूं आप सभी साथियों का। साथियों, इस वीडियो में आज बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आए हैं। पिछले 20 साल से पूछे गए जीके के 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट और सेलेक्टेड क्वेश्चन है। पिछले 20 साल से जो क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बार रिपीट हुए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप वीडियो को अंत तक देखिए, मज़ा ना आए तो फिर कमेंट में बोलना आप। चलिए शुरू करेंगे पहले क्वेश्चन के साथ। उससे पहले सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दीजिए साथियों, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा जो साथी लोग नए हैं। देखिए चैनल के अंदर मैंने कई सारी बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोस अपलोड कर दी हैं, आप लोग जाइए और सारे वीडियोस को देख लेना और सभी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, विधानसभा में जीएसटी कानून पारित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, विधानसभा में जीएसटी कानून पारित करने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो याद रखिएगा option number B Assam. Next question, काष्ठ विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्थान भारत में कहाँ स्थित है? देखिएगा काष्ठ विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्थान जो है साथियों, ये भारत में बेंगलोर में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी नदी भोपाल के सबसे निकट बहती है? तो देखिएगा भोपाल के सबसे निकट इनमें से कौन सी नदी बहती है? तो बेतवा नदी। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, राष्ट्रीय खेल दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? साथियों राष्ट्रीय खेल दिवस जो है ये प्रत्येक वर्ष मेजर ध्यानचंद के जन्मतिथि पर 29 अगस्त को मनाया जाता है। Option number A right answer है। आगे देखिए, एक राज्य का राज्यपाल एक क्या होता है? इन चारों में से एक आंसर होगा। तो साथियों देखिएगा, एक राज्य का जो राज्यपाल होता है वह संवैधानिक प्रमुख होता है। क्या होता है? संवैधानिक प्रमुख। Option number A is the correct answer. आगे देखिएगा, भारत के पहले ओडीआई क्रिकेट का कैप्टन कौन था? देखिए भारत के पहले ओडीआई, ओडीआई होता है one day international, ODI cricket है ना, ओडीआई क्रिकेट का कैप्टन कौन था? तो याद रखिएगा Ajit Wadekar. Option number C right answer होगा। आगे देखेंगे, हमारे देश में आयोजित उस कार्यक्रम का नाम क्या है जिसका लक्ष्य प्राथमिक विद्यालयों में न्यूनतम आवश्यक सुविधाएं उपलब्ध करना है? तो राइट आंसर हो जाएगा साथियों operation black board. Option number A is the right answer. आगे देखिए, निम्न में से कौन सा नाटक जयशंकर प्रसाद के द्वारा लिखित नहीं है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, देखिएगा। तो यहां पर साथियों देखिए, तो साथियों देखिएगा यहाँ पर जो है ना कौन सा नाटक जयशंकर जयशंकर प्रसाद द्वारा लिखित नहीं है? तो यहाँ पर चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी और स्कंदगुप्त, इन तीनों के लेखक हैं जयशंकर प्रसाद, ठीक है। लेकिन साथियों देखिएगा ऑप्शन नंबर डी जो आपको दिख रहा है ना, पहला राजा, इस पहला राजा नाटक के लेखक है जगदीश चंद्र माथुर। कौन है? जगदीश चंद्र माथुर, याद रखना। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिएगा लेब्राडोर जलधारा निम्न में से किस प्रकार की जलधारा है? तो लेब्राडोर जलधारा जो है साथियों ये एक शीत धारा है, शीत। Option number B right answer होगा। आगे देखिए किस देश में करेन नामक ज्वा करेन नामक जनजातीय समूह पाए जाते हैं? तो देखिएगा करेन नामक जनजातीय समूह जो है साथियों ये म्यांमार और थाईलैंड में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस ईस्वी में नालंदा विश्वविद्यालय का पूर्ण रूप से विनाश हुआ था? यानी किस साल में नालंदा विश्वविद्यालय का पूर्ण रूप से विनाश हुआ था? याद रखिएगा ग्यारह सौ तिरानवे में। और साथियों किसने किया था? तो बख्तियार खिलजी ने, बख्तियार काकी खिलजी, याद रखना, ठीक है, जो मोहम्मद गोरी का सेनापति था। देखिएगा नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? याद रखिएगा साथियों कुमार गुप्त, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आसान मंजिल पैलेस जो कि ढाका में स्थित है ये किसके लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए आसान मंजिल पैलेस साथियों ढाका बांग्लादेश में स्थित है और यहाँ पर मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी 1906 में आगा खां और सलीमुल्लाह खां ने। मुस्लिम लीग की स्थापना से ये मंजिल पैलेस जो है आसान मंजिल पैलेस संबंधित है। Option number C right answer है। आगे देखिए, किसने सौर मंडल का पृथ्वी केंद्रित मॉडल प्रतिपादित किया था? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए टॉलमी ने। आगे देखिए किसने पल्लव राजा महेंद्र वर्मन द्वितीय को हराया था? तो साथियों महेंद्र वर्मन द्वितीय को किसने हराया था? पुलकेशिन द्वितीय ने। Option number B right answer है। किस राज्य में खड़गवासला बांध स्थित है? भारत के किस राज्य में खड़गवासला बांध जो है वो स्थित है? याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व दूध दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? साथियों विश्व दूध दिवस जो है प्रत्येक वर्ष एक जून को मनाया जाता है। Option number A right answer है। निम्न में से कौन से देवता चोल मंदिरों के प्रमुख थे? तो देखिएगा चोल मंदिरों के प्रमुख देवता थे Shiv ji. Option number A Shiv correct answer होगा। आगे देखिए अश्वपति को कहाँ का राजा कहते थे या वे कहाँ के राजा थे? तो याद रखिएगा केकई के। ऑप्शन नंबर ए Kekaya. Next question, नेपोलियन फ्रांस का सम्राट किस वर्ष में बना था? तो साथियों नेपोलियन जो है फ्रांस का सम्राट 1804 ईस्वी में बना था। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1804। आगे देखिएगा, किसकी उपयोजना के रूप में राष्ट्रीय केसर मिशन लॉन्च किया गया? तो याद रखिएगा किसकी उपयोजना के रूप में राष्ट्रीय केसर मिशन लॉन्च किया गया था? तो साथियों राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के रूप में याद रखिएगा। किसकी उपयोजना के रूप में? तो राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के उपयोजना के रूप में। Option number C right answer है। कुल कितनी संख्या अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की होती है? याद रखिएगा साथियों 15। अच्छा साथियों, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? याद रखिएगा द हेग में। द हेग कहाँ है? तो नीदरलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इक्यावनवा देश कौन सा था जिसने संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूएनओ के चार्टर पर हस्ताक्षर किया था? तो साथियों राइट आंसर हो जाएगा option number C Poland. Next question, किसने कबूलियत और पट्टा शुरू किया था? तो देखिएगा किसने कबूलियत और पट्टा शुरू किया था? तो शेरशाह सूरी ने। Option number D right answer है। आगे देखिएगा साथियों, गल्फ स्ट्रीम के बारे में कौन सा विकल्प सही है? तो देखिए गल्फ स्ट्रीम क्या है साथियों? ये गर्म जलधारा है, तो option number A right answer हो जाएगा, गर्म जलधारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किस प्रकार की फसलें अफ्रीका की मुख्य खाद्य फसलें हैं? तो अफ्रीका की जो मुख्य खाने वाली फसलें हैं, खाद्य फसलें, वो होती हैं साथियों जड़युक्त फसलें। Option number B right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस सुंदरी को फेमिना मिस इंडिया 2019 का विजेता का ताज पहनाया गया था? तो याद रखिएगा सुमन राव को। नेक्स्ट क्वेश्चन, 27 मार्च को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो देखिएगा 27 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो विश्व थिएटर दिवस, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कौन सी खेती के लिए अफगानिस्तान का हेलमंद प्रांत प्रसिद्ध है? तो साथियों अफगानिस्तान का ये जो हेलमंद प्रांत है ये अफीम की खेती के लिए प्रसिद्ध है। Option number D right answer हो गया। आगे देखिएगा, वर्ष 2019 में सुनील छेत्री को किस क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार मिला था? देखिएगा वर्ष 2019 में सुनील छेत्री को किस क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार मिला था? तो साथियों राइट आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? याद रखिएगा सभी साथी, किस क्षेत्र में? तो भाई खेल के क्षेत्र में। सुनील छेत्री का संबंध फुटबॉल से है, याद रखना फुटबॉल। आगे देखिए, भारत सिनेमा के संदर्भ में निम्न में से किस एक के लिए सैंडलवुड शब्द का इस्तेमाल किया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, कन्नड़ सिनेमा के लिए, याद रखना कन्नड़, जैसे हिंदी सिनेमा के लिए बॉलीवुड है ना, उसी तरह कन्नड़ सिनेमा के लिए सैंडलवुड शब्द का प्रयोग किया जाता है। आगे देखेंगे, वर्ष उन्नीस में शाहरुख खान को किस फिल्म को लेकर फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया था? तो याद रखिएगा फिल्म बाजीगर के लिए। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा बैंक मध्य प्रदेश में राज्य स्तरीय बंकरों की समिति का संयोजक है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा Central Bank of India, option number C right answer है। आगे देखिए, भोपाल में स्थित भारत भवन किसके लिए एक मिलन भूमि है? तो साथियों भोपाल में स्थित है ये भारत भवन, जो कलाकारों के एक मिलन भूमि है, कलाकारों के लिए, आर्टिस्टों के। आगे देखिएगा, निम्न में से किस प्रदेश का एजुत चान पुराकारम सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार है? इनमें से किस प्रदेश का या किस राज्य का? तो देखिएगा राइट आंसर हो जाएगा साथियों केरल का, option number D right answer है। भारत में एक राज्य किन स्थितियों में बाजार से उधार ले सकता है? तो बाजार में एक राज्य किन स्थितियों में बाजार से उधार ले सकता है? तो केंद्र की सहमति के साथ, option number A right answer है। पहला भारतीय एकीकृत बागवानी जिला भारत में किस राज्य में है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा साथियों गुजरात में, option number D right answer हो गया। भारतीय पंचवर्षीय योजना का आर्किटेक्ट निम्न में से किसे कहा जाता है? तो भारतीय पंचवर्षीय योजनाओं का आर्किटेक्ट निम्न में से किसे कहा जाता है साथियों? पीसी महालनोबिस को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली पूर्णकालिक महिला रक्षा मंत्री कौन है? तो देखिएगा भारत की पहली पूर्णकालिक महिला रक्षा मंत्री कौन है? तो याद रखिएगा साथियों Nirmala Sitharaman, option number A. अभी वर्तमान में निर्मला सीतारमन जो है साथियों वो हमारी वित्त मंत्री हैं, और वर्तमान में अभी रक्षा मंत्री कौन है? तो याद रखना राजनाथ सिंह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत की स्वतंत्रता के समय निम्न में से कौन हिंदू राजा कश्मीर के शासक थे? तो याद रखना हरि सिंह जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, चारों ओर से कौन सा सागर है जो भूमि से घिरा हुआ है? तो साथियों चारों ओर से कौन सा सागर है जो भूमि से घिरा है? तो ऑप्शन नंबर ए अराल सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कितने वर्ष तक एक बार पूरे कार्यालय के लिए चुने जाने पर कोई भी न्यायाधीश अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कार्य कर सकता है? तो साथियों 9 वर्ष तक। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में जो न्यायाधीश होते हैं उनका कार्यकाल होता है 9 वर्ष का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसने पेरिस इंडियन सोसाइटी की स्थापना की थी? तो साथियों याद रखना मैडम भिखाजी कामा ने। इनका पूरा नाम है madam Bhikaji Rustom Cama. Next question, वर्ष 2019 मई के चुनाव की विजय के बाद कैबिनेट मिनिस्टर में गृह मंत्री किसे चुना गया था? यानी वर्तमान में भारत के गृह मंत्री होम मिनिस्टर कौन है? याद रखिएगा अमित शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन भारत के अंतिम वायसराय थे? तो निम्न में से कौन भारत के अंतिम वायसराय थे? बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, देखिएगा लॉर्ड माउंटबेटन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस देश से अक्टूबर क्रांति संबंधित है? तो याद रखना अक्टूबर क्रांति का संबंध है रूस से, option number B right answer है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उच्च न्यायालयों को रिट जारी करने की शक्ति देता है? याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अनुच्छेद 226 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत भारत देश में विभिन्न भागों में कितनी अलग अलग बोलियां बोली जाती हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो याद रखना 844 अलग अलग भाषाएं भारत के विभिन्न भागों में बोली जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा शहर भारत का औसत समुद्र तल मापन है? तो याद रखिएगा Chennai, option number A right answer है साथियों। निम्न में से कौन मिलकर संसद का गठन करते हैं? तो इनमें से कौन मिलकर संसद का गठन करते हैं? Option number A right answer होगा राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, राज्य परिषद। Option number A right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का चेयरमैन कौन हो सकता है? तो साथियों इनमें से राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का चेयरमैन कौन हो सकता है? देखिएगा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भारत का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश, यानी भारत के वो मुख्य न्यायाधीश जो रिटायर हो चुके हैं। साथियों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे ये 50 क्वेश्चन। आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल के अंदर बहुत सारी बहुत ही इंपॉर्टेंट इसी तरह के कंटेंट वाले अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मैंने प्रोवाइड कराए हैं जो आपके एग्जाम में डायरेक्ट फंसेंगे, तो जाइए और देख लीजिए साथियों। चैनल बिल्कुल भी नया है, आप लोगों की प्यार और सपोर्ट की आवश्यकता है साथियों। सभी साथी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक जरूर करना और सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।